Welcome to only Ias. स्वागत है आप सभी लोगों का प्रीलिम booster न्यूज discussion में। आज 2 जून 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल अस्त्र मार्क वन के बारे में है। हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, किसके साथ? एक public sector Bharat Dynamics Limited है जो कि हैदराबाद में बेस्ड है, उनके साथ। इसके तहत डिफेंस मिनिस्ट्री को सप्लाई की जाएगी Astra mark one. Astra mark one या जिसे आप शॉर्ट में एम के वन भी बोल सकते हैं, ये beyond visual range air to air missile है। दो शब्द हैं, बियॉन्ड विजुअल रेंज मतलब ये उस रेंज को भी हिट कर सकता है जहां पर आप देख नहीं सकते। दूसरा, ये हवा से हवा में हिट करने वाली एक मिसाइल है, एयर टू एयर मिसाइल है। बीवीएम मिसाइल्स यूजुअली 20 नॉटिकल माइल्स या 37 किलोमीटर से अधिक रेंज वाली मिसाइल्स होती हैं, क्योंकि उसके बाद जो विजुअल रेंज होती है वो आपको क्लियर कट मिलती नहीं है। तो जो ए ए एम है, यानी कि जो एयर टू एयर मिसाइल है, उसका मतलब मैंने आपको बताया कि ये एयरबॉर्न एसेट से एयरबॉर्न टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। बात वही है, हवा से हवा में किसी भी टारगेट को डिस्ट्रॉय कर देना। इस अस्त्रा मैक वन को डेवलप और डिजाइन किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। इसे डिप्लॉय किया जा सकता है हमारे कुछ बहुत ही प्राइम फाइटर जेट्स के साथ, जैसे कि सुखोई 30, मैक वन और तेजस, जो इस्तेमाल किया जाता है इंडियन एयरफोर्स के द्वारा, और मिग 29 के जिसे इस्तेमाल करती है हमारी नेवी। दोनों में ही लगाया जा सकता है अस्त्रा मार्क वन। इसकी रेंज 110 किलोमीटर की है। स्पीड जो है वो 4 टाइम्स ज़्यादा रहेगी साउंड की स्पीड से, यानी कि आप सोनिक स्पीड से 4 गुना इसकी स्पीड मान सकते हैं। ये मैक्सिमम 20 किलोमीटर के एल्टीट्यूड पे जा सकता है, इसीलिए ये एयर कॉम्बैट को बहुत ही फ्लेक्सिबली हिट कर सकता है, वहां पे सक्सेसफुल हो सकता है चूंकि अच्छी ऊंचाई अटेन कर सकता है। ए ए एम यानी कि एयर टू एयर मिसाइल, जिनके पास बीवीआर कैपेबिलिटी हो, यानी कि बियॉन्ड विजुअल रेंज कैपेबिलिटी हो, ये लंबे समय तक किसी फाइटर एयरक्राफ्ट को एक बढ़िया, लंबा समय नहीं कहेंगे बल्कि एक बड़ा स्टैंड ऑफ रेंज बोलेंगे, जहां पर वो बहुत ज्यादा कैपेबल हो जाते हैं। ये अपने एडवर्सरी की एयरबॉर्न टारगेट्स को या एसेट्स को न्यूट्रलाइज कर पाते हैं और अपने एडवर्सरी यानी कि दुश्मन के एयर डिफेंस मेजर्स को भी अवॉइड कर पाते हैं, क्योंकि जो इनकी रेंज होती है बहुत ज़्यादा होती है। इसीलिए जब दुश्मन एक डिफेंसिव फायर करता है, जैसे आपने फायर किया तो फिर डिफेंसिव फायर भी आएगा, तो चूंकि इनकी, इनकी डिस्टेंस इतनी ज़्यादा होती है कि वो उसे अवॉइड कर ले जाते हैं। And that is the specification of Astra mark one. देखिए, मिसाइल वगैरह पे प्रश्न पूछे जाते हैं। 2014 में अग्नि 4 मिसाइल पे क्वेश्चन पूछा गया था। 3 स्टेटमेंट थे। पहला था कि ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, दूसरा है कि ये केवल लिक्विड प्रोपेलेंट से फ्यूल होता है, और तीसरा कि ये 1 टन न्यूक्लियर वॉरहेड को 7500 किलोमीटर की रेंज पे ले जा सकता है। अगर आपको कुछ ना भी पता हो तो आपको ये पता है कि जो अग्नि 5 है उसकी रेंज 5000 से 5500 बताई जाती है।
तो यहाँ तो हम अग्नि फोर की बात कर रहे हैं, इसकी रेंज पचहत्तर सौ हो कैसे सकती है? तो आप जैसे ही तीन क्रॉस करेंगे ये तीनों क्रॉस हो जाएँगे और सही जवाब आपका ए जो है वो निकल जाएगा। सो एलिमिनेशन आपका ये आंसर दे देगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चीता के बारे में है। मैंने एक दफा आपको पहले भी बताया था कि चीते की चाल, बाज की नजर और बाजीराव की तलवार पे संदेह नहीं किया करते। यहां बात चीते की चाल की है, वो भारत में अब नहीं है क्योंकि 1951 में इसे ऑफिशियली एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। चीता ऐसा बताया जाता है कि अकबर के समय में इनकी संख्या भारत में दस हजार से ज्यादा हुआ करती थी। तो जो जहांगीरी में भी चीता का जिक्र मिलता है। यह भी बताते हैं कि अकबर ने शिकार के लिए इनको ट्रेन कर रखा था और उसके पास उसके खेमे में एक हजार से ज्यादा चीता होते हैं। मैं आपको बता दूं कि चीता टाइगर और जो बाघ है उसकी तुलना में मैं आपको बता दूं कि चीता अपनी प्रजाति के अन्य जीवों जैसे कि शेर और बाघ की तुलना में कम हिंसक होता है और यही कारण है कि इसे आसानी से पाला भी जा सकता है। इसका बहुत मिसयूज हुआ है पास्ट में, इसका बहुत ज्यादा शिकार किया गया। यहां पर देखिए ब्रिटिशर्स जब आए तो उन्होंने इसका शिकार काफी तेजी से बढ़ा दिया। उन्होंने इनफैक्ट चीता को मारने पे इनाम भी रख रखा था कि अगर कोई चीता को मारता है तो उसे इनाम दिया जाएगा। धीमे धीमे चीता मरते चले गए, कुछ रजवाड़ों के शौक के चक्कर में मरे और कुछ अंग्रेजों ने मार दिए। जो आखिरी तीन चीता थे उनके बारे में मान्यता है कि कोरिया जो एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था उसके महाराजा थे, छत्तीसगढ़ का वैसे प्रिंसली स्टेट था ये कोरिया, वहां के जो महाराजा थे उन्होंने आखिरी तीन चीतों का शिकार किया 1947 में या 48 के दौरान। उसके साथ उन्होंने फोटो भी क्लिक करवाई। उसके बाद हमें लगा कि चीता होंगे, काफी खोजा गया लेकिन मिले नहीं, तो फॉर्मली फॉर्मली 1951 में इन्हें एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया। शुरू में कोशिश ये की गई कि जब एक्सटिंक्ट हो गया तो फिर ये हुआ कि री इंट्रोड्यूस करते हैं। तो भारत में री इंट्रोडक्शन के लिए सबसे सूटेबल होते एशियन चीता। एशियन चीता उस समय ईरान में ही हुआ करते थे। ईरान से एशियन चीता को लाके भारत में री इंट्रोड्यूस करने का प्लान बना, लेकिन प्लान लंबा गया नहीं। फिर इंदिरा गांधी जी आई तो उन्होंने भी कोशिश की कि ईरान से चीता को भारत में लाके री इंट्रोड्यूस किया जाए। इन बिटवीन इंदिरा गांधी जी ने भारत में इमरजेंसी लगा दी और उसके बाद ईरान में शाह का तख्ता पलट हो गया। तो कुल मिला के दोनों ही देशों ने पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी फेस की। इसी के रिजल्टेंट ईरान से चीता भारत आ ना सके। उसके बाद जब भारत ने ईरान से डिमांड की कि चीता को भारत में लाया जाए तो ईरान में खुद ही चीता की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में एशियन चीता सिर्फ ईरान में ही पाए जाते हैं, वो जिनके लिए इंडिया भी एक सूटेबल हैबिटेट हो सकता था, जो हम ईरान से ले भी सकते थे। लेकिन ईरान में ये खुद ही क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। वहां पर इनकी संख्या मुश्किल से सौ बची हुई है, उन्होंने खुद ही इनको नहीं छोड़ा है। तो इस स्थिति में ईरान हमें चीता बिल्कुल भी नहीं देगा। तो हमने विकल्पों की तलाश शुरू की। हमें लगा कि चलो एशियन चीता अगर हमें नहीं मिल रहा है तो हम लेकर आते हैं अफ्रीकन चीता और उसे इंडिया में री इंट्रोड्यूस करते हैं। तो इसी दिशा में प्लान बनाया गया कि हम साउथ अफ्रीका और नामीबिया से अफ्रीकन चीता लेकर आएंगे और उसे भारत के मध्य प्रदेश का जो श्योपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां के कूनो कालपुर, कूनो पालपुर जो नेशनल पार्क है वहां पे इन्हें री इंट्रोड्यूस किया जाएगा।
तो अब ये जो काम है वो जल्दी ही होने वाला है। जल्दी ही हम साउथ अफ्रीका और नामीबिया से चीता लेकर आएँगे, जो कि अफ्रीकन चीता होगा, एशियन चीता नहीं होगा, और उसे हम कूनो पालपुर नेशनल पार्क में री इंट्रोड्यूस कर देंगे। चीता, जिसे एसिनोनिक्स जुबैटस कहा जाता है, ये बिग कैट स्पीसीज की एक ओल्डेस्ट प्रजाति मानी जाती है। काफ़ी और प्रजातियाँ हैं जिनमें से ये भी ओल्डेस्ट है। इनके एंसेस्टर्स का अगर आप हिस्ट्री ट्रेस करोगे तो ये पाँच मिलियन सालों से रह रहे हैं, मतलब मायोसीन एरा से ये एग्जिस्टेंस में है। इंसान जब तक डोमिनेट नहीं करते थे तब तक ये सुरक्षित थे। इंसानों के डोमिनेट करने के बाद इनकी प्रजाति खत्म होने लगी। चीता को दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला मैमल बताया जाता है, जो अफ्रीका और एशिया में रहते हैं। इनकी स्पीड 90 से 130 किलोमीटर पर आवर की होती है और 100 किलोमीटर की स्पीड तो ये विद इन सेकंड्स अटेन कर लेते हैं। बहुत तेज दौड़ने वाले धावक होते हैं ये। बात करते हैं अफ्रीकन चीता की, जो अब हम इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंट होते हैं एशियन चीता से। इनका कलर ब्राउनिश होता है और स्किन गोल्डन होती है, you can see this in the image. थोड़ा कलर डार्क होता है, थिकर होता है एशियन चीता का। इनके शरीर के ऊपर जो स्पॉट्स या लाइंस होती हैं, जो लाइंस इनके फेस पर होती हैं, यहाँ पे देखिए ये फेस पर एक लाइन दिख रही है, ये ज़्यादा डार्क होती है एशियन चीता की तुलना में। ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पे लगभग हर जगह मिल जाएँगे, थाउजेंड्स में नंबर में वहाँ पे हैं, वहाँ पे बहुत कम संख्या इनकी नहीं है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये फिर भी वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल टू में है। एशियन चीता की बात करते हैं तो ये थोड़े से छोटे होते हैं अफ्रीकन चीता की तुलना में। इनका कलर येलोइश फॉन होता है, थोड़ा सा हल्का कलर होता है और जो बॉडी होते हैं उस पर फर पाए जाते हैं। स्पेसिफिकली नीचे के हिस्से पे बहुत सारे फर मिलेंगे। बाकी मैंने बता दिया कि ईरान में ही पाए जाते हैं, सौ से कम ही बचे हैं। क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं, अपेंडिक्स वन में है, साइट्स के डब्ल्यूपीए शेड्यूल टू में है। यहाँ भी बात करते हैं कूनो नेशनल पार्क की। ये हेडिंग गलत है। कूनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, काफ़ी यूनिक डेस्टिनेशन है जो लोग घूमने जाना पसंद करते हैं, नेचर लवर्स हैं। हेल्थी पॉपुलेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी चीतल, सांबर, नीलगाय, वाइल्ड पिग, चिंकारा और कैटल्स की। वर्तमान में लेपर्ड और स्ट्रिप्ड हाइना दो बड़े कार्निवोर्स हैं जो वहाँ पे रह रहे हैं। एक लोन टाइगर भी है जिसे रणथंभौर टाइगर रिजर्व से वहाँ पे शिफ्ट किया गया था। हमारा next article valley of flowers के बारे में है। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वैली ऑफ फ्लावर्स। इसे एक जून से टूरिस्ट के लिए ओपन कर दिया गया है। उत्तराखंड की एक बहुत ही प्राइम लोकेशन है, लोग घूमने जाना पसंद करते हैं। जो भी प्राकृतिक एरिया में फ्लावर्स वगैरह को देखना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छी लोकेशन होती है। इसे उन्नीस सौ बयासी में एक नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। ये 87.50 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। 2005 में इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी डाल दिया गया। आगे बढ़ते हैं वैली ऑफ फ्लावर्स के इसी टॉपिक में।
वैली जो है, इसे एक्सीडेंटली एक ब्रिटिश माउंटेनियर ने खोजा था, बॉटनिस्ट थे। हमें पता नहीं था कि हाँ कहीं पर इतनी खूबसूरत जगह है। फ्रैंक एस स्मिथ को वहाँ पर घूमने के दौरान 1931 में ये लोकेशन दिखी, जहाँ पे बहुत सारे फ्लावर्स थे, उनकी बहुत सारी प्रजातियाँ थी। उनको बड़ा ही खूबसूरत लगा, बहुत ही अच्छा लगा। धीमे धीमे ये जानकारी पब्लिक डोमेन में आई कि हाँ एक लोकेशन है वैली ऑफ फ्लावर्स की, जहाँ पे जो सीनिक ब्यूटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो वैली जो है वो आज 600 फ्लावरिंग फ्लावरिंग स्पीसीज को अपने आप में अकोमोडेट करता है। एक बहुत ही अनोखी प्रजाति है फूल की, जिसे ब्रह्म कमल कहा जाता है। वो उत्तराखंड का स्टेट फ्लावर भी है। ब्लू पॉपी, जिसे क्वीन ऑफ फ्लावर्स कहा जाता है, उसे भी वहाँ देखा जा सकता है। रिच फॉनल डाइवर्सिटी भी है, आपको लेपर्ड, मस्क डियर और ब्लू शीप वहाँ दिख जाएँगे। ये आपको एक ट्रांजिशन जोन में मिलेगा, जास्कर और ग्रेट हिमालय के। जो पार्क है वो टेम्परेट अल्पाइन जोन में पड़ता है। हमारा next article world summit on the information society forum 2022 के बारे में है। इसे अभी हाल ही में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में हेल्ड किया गया। ये यूनाइटेड नेशंस का पहला और लार्जेस्ट एनुअल गैदरिंग है जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। ऐसे स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होंगे जो इसके डेवलपमेंट में लगे होते हैं। इसे को ऑर्गेनाइज किया गया आईटीयू के द्वारा, international telecommunication union, UNESCO, UNDP, UNCTAD और क्लोज कोलैबोरेशन रहा सभी W S S I S, W S I S action line facilitators का। यहाँ पर देखिए आगे बढ़ते हैं तो थीम रही ICT for wellbeing, inclusion and resilience, W S I S, cooperation for accelerating progress on S D G. Two phase में इसे ऑब्जेक्टिव्स अटेन करने का प्लान बनाया गया है। पहला तो मल्टी स्टेक होल्डर प्लेटफॉर्म है जहां पर सभी स्टेक होल्डर्स एक साथ आएंगे, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के इश्यूज को एड्रेस किया जाएगा। पैरेलली कोशिश ये की जाएगी कि हम एक इंक्लूसिव अप्रोच अपनाएं नेशनल, रीजनल और इंटरनेशनल लेवल के लिए। हमारा next article liquid nano urea के बारे में है। यूरिया बड़ी बड़ी समस्या है, फार्मर्स को आसानी से मिलता नहीं है, मिलता है तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं वो उसका। प्राइम मिनिस्टर ने भी हाल ही में ऑफिशियली इनॉग्रेट किया है कंट्री के first liquid nano urea plant का, कैलोल गुजरात में, जहां पे लिक्विड नैनो यूरिया बनाया जाएगा। ये काफ़ी इफिशियंट है फिजिकल यूरिया की तुलना में। Indian farmers fertiliser corporation IFFCO का nano biotechni biotech research centre जो कैलोल में है, उसने इसे डेवलप किया। यहाँ पे जो यूरिया है वो लिक्विड फॉर्म में नैनो पार्टिकल्स के रूप में होगा, जो एक केमिकल नाइट्रोजन फर्टिलाइजर है। व्हाइट कलर में आपको आर्टिफिशियली देखने को मिलता है, जो बोरियों में आता है, खेतों में छिड़का जाता है, सफेद कलर के दानों में होता है, चीनी के दानों जैसा होता है, गोल गोल, अनशेप्ड होता है बेसिकली, जो पौधों को नाइट्रोजन देता है। नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पौधों के लिए, इससे फसल अच्छी होती है, पैदावार अच्छी होती है। यूरिया पे सरकार को बहुत ज़्यादा सब्सिडी देनी पड़ती है, नहीं तो यूरिया किसान अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। फर्दर उनका इनडिस्क्रिमिनेट इस्तेमाल भी किया जाता है कन्वेंशनल यूरिया का, जो सफ़ेद दानों में आता है। ये सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी है उसको घटाता है, वाटर और एयर पोल्यूशन भी फैलाता है। कन्वेंशनल यूरिया जो आप खेतों में छिड़कते हैं उसको मिट्टी 25% ही ले पाती है। जैसे अगर आपने 100 केजी या सपोज करिए कि 100 यूनिट जो नाइट्रोजन है उस यूरिया में वो छिड़का है तो केवल 25 यूनिट ही पौधों को मिलेगा, बाकी रन ऑफ में बह जाएगा या मिट्टी उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएगी, पौधे उसे ले नहीं पाएँगे। जबकि जो लिक्विड नैनो यूरिया है उसकी एफिशिएंसी 85 से 90 परसेंट की है। जो नाइट्रोजन उसमें होगा वो 85 से 90 परसेंट पौधों को मिल जाएगा। अगर इसकी इफिशियंसी इतना ज़्यादा है तो ये अपने आप ही सस्ता हो जाएगा। इसे सीधे पौधों की पत्तियों पर स्प्रे किया जाता है और पत्तियाँ उसको सोख लेती हैं। इसकी शेल्फ लाइफ भी अच्छी होती है। यूरिया आप काफ़ी लंबे समय तक रखिए तो वो आपस में सट जाते हैं, जम जाते हैं, उनका केक बन जाता है। ये खतरा लिक्विड नैनो यूरिया के साथ तो नहीं रहेगा। हमारा next article NTPC biodiversity policy के बारे में है। एनटीपीसी हमेशा से इस बात को लेकर कंसर्न रहता है कि वो अपने प्रोजेक्ट्स में हमारी बायोडाइवर्सिटी या एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचाए। ये बहुत अच्छी बात है। उन्होंने अभी हाल ही में अपनी बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी 2022 को रिन्यू किया, जहां पर उन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव विजन और गाइडिंग प्रिंसिपल्स तैयार किए कि वो कैसे हमारी बायोडाइवर्सिटी को बचाएंगे। एनटीपीसी की जो एनवायरमेंटल पॉलिसी है वो बायोडाइवर्सिटी को सिक्योर करने को लेकर एक अच्छा इनिशिएटिव है, जहां पे वो एनवायरमेंटल और सस्टेनेबिलिटी की जो पॉलिसीज हैं उनके साथ अलाइन करते हैं खुद को और टारगेट्स अचीव करते हैं। क्या फीचर्स हैं इस पॉलिसी की? सबसे पहले तो एनटीपीसी ग्रुप में जो भी प्रोफेशनल्स हैं उन्हें एक साथ लाया जाएगा कि वो जो भी टारगेट इस पूरे सेक्टर के द्वारा तैयार किए गए हैं उनको अटेन करने में कंट्रीब्यूट करें। जो भी ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं वो ऐसे चलाए जाएं कि इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाया जाए। कंपनी एफर्ट करेगी कि बायोडाइवर्सिटी खोए ना, इसीलिए वो जब भी ऑपरेटिंग साइट्स चूज करते हैं तो बहुत ध्यान से चूज करते हैं। वो किसी भी ऐसे एरिया में अपने प्रोजेक्ट्स इंस्टॉल नहीं करते जहां पर एनवायरनमेंट को ज़्यादा लॉस हो। वो एक बैलेंस स्टैब्लिश करते हैं। ये बायोडाइवर्सिटी के कॉन्सेप्ट को मेन स्ट्रीम कर रहे हैं कि एनटीपीसी की वैल्यू चेन में इस चीज़ को तवज्जो दी जाए। ये प्रिकॉशनरी अप्रोच अपनाते हैं, मीन्स वही किसी भी ऐसी जगह पे अपनी प्रोजेक्ट्स मत लगाइए जहां पे एनवायरनमेंट को ज़्यादा नुकसान होता हो, उस चीज़ का ध्यान रखिए। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि ज्योग्राफिकल एरिया में किसी भी कौन से एक्शंस हैं जो बायोडाइवर्सिटी को थ्रेट पहुंचाते हैं। Global warming, fragmentation of habitat, invasion of alien species, promotion of vegetarianism. इसमें चौथा नहीं है, एक दो तीन है। आसान क्वेश्चन था। वेजिटेरियनिज्म बढ़ेगा तो लोग क्या करेंगे? पत्ते खाएंगे, और पत्ते खाएंगे तो क्या बायोडाइवर्सिटी खत्म हो जाएगी पत्ते खाने से? ऐसा नहीं होगा। वेजिटेरियनिज्म बायोडाइवर्सिटी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बहुत ही कॉमन सी बात है। तो one two and three will be the correct answer. यहाँ पे रिविजन करिए, अस्त्रा मार्क वन रेंज एक हज़ार किलोमीटर की है, गलत है, एक सौ दस किलोमीटर की है। लिक्विड नैनो यूरिया इफ्को ने बनाया है, that's true. African cheetah vulnerable है, that's true. Valley of flowers Madhya Pradesh गलत है, उत्तराखंड। तो ये तो पूरा सेशन हमारा यहाँ का कंप्लीट हुआ। पीडीएफ कहाँ मिलेगी आपको पता है ना, ओनली Ias के टेलीग्राम चैनल पे। और कैसे पहुंचोगे आप, ये क्यूआर कोड स्कैन कर लेना, वहां जाइएगा, पीडीएफ वहीं मिल जाएगी। पीडीएफ को डाउनलोड करिएगा, रिविजन करना मत भूलिएगा। That's all for now, thank you very much.